इस तरह से आप भी अपना जो DD Free Dish है उसको सेट करके देखिएगा, इस तरह से इसका प्रोग्राम को निकाल के देखिएगा कि किस तरह से आपको ये होता है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि इसी में आपका ही खेल है। देखिए इस Remote से ही आप उंगली में इसको नचा सकते हैं, चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं किसी भी तरह का। देखिए ये उंगली करने के लिए दिया हुआ है दोस्तों, ये कंपनी ने ये बनाया हुआ ही इसीलिए। Hello friends, welcome to back my YouTube channel S R electronic work at home. तो देखिए गाइस, सबसे पहले आपको मैं क्या बताता हूँ कि इस तरह का आपके पास में देखिए free dish का जो सेटअप बॉक्स होता है या फ्री का जो आपको चैनल चलाते हैं, इस तरह से आपके घर में टीवी चलता है। तो देखिए इसमें क्या प्रॉब्लम होता है कि आपके घर का जो signal भी ठीक है, तो देख सकते हैं इस तरह का जो आपका No signal दिखाता है। तो No signal दिखाने के कारण आपको देख सकते हैं कि इसमें किस तरह का आपको रिएक्शन करता है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि इस तरह का जो आपके पास में Remote होगा, तो देखिए आपके पास में किस तरह का Remote होगा देख सकते हैं। हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। देखिए और कहाँ से वीडियो हमारा देख रहे हैं और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपके पास कौन सा Remote यूज करते हैं जो DD Free Dish का यूज होता है। देख सकते हैं इस तरह के। तो देख सकते हैं कि मैंने इस तरह का जो Remote होता है इसको भी देखिए मैंने किया तो ये भी काम कर रहा है, देख सकते हैं। तो इस तरह का जो Remote होता है किस तरह से यूज करते हैं देखिए, और किस टाइप का Remote में आपको इजी होता है। देखिए इस तरह से देख सकते हैं, ये भी हमारा वर्क कंडीशन में है और इसको भी देखिए हम इसको भी कर रहे हैं तो ये भी देखिए हमारा काम कर रहा है, देख सकते हैं इस तरह से। देखिए इस तरह से। और जब इसमें देखिए signal का निकालते हैं तो देखिए इस तरह से हमारा signal ये बिल्कुल ठीक नहीं है भाई, देख सकते हैं इस तरह से। तो ऐसा गलती कभी नहीं करना है। देखिए आपका छतरी भी सही होता है दोस्तों, पर इस तरह से जो लेंथ जो दिखाई देता है ना आपका ऊपर का दे, देख सकते हैं इस तरह से जो रेशियो, इसमें 80.87 देखिए 88% देखिए दिखा रहा है, पर नीचे का देखिए 3 से 4% ही कुछ दिखा रहा है। पर देखिए इस तरह का जो आपके घर में भी DD Free Dish का सेटअप बॉक्स आता है तो आप ध्यान से देखिएगा, अगर आपके पास में ये आप यूज करते हैं तो, अगर नहीं है तो भी आप ज्ञान के लिए इसको ज़रूर देखना हमारा वीडियो। अगर हमारा वीडियो पसंद आता है वीडियो को एक लाइक करना, हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, क्योंकि इसी तरह का लेटेस्ट कॉन्टेस्ट आपको जल्दी जल्दी मिलते रहेगा। देखिए तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से आपको मैं इसको सॉल्व करके दिखाता हूँ, जो कि बिना किसी repair करने का झंझट भी नहीं है, किसी भी तरह का नहीं है। देखिए किसी जो नहीं जानते हैं उनको क्या पता होता है कि देखिए ये हमारा रिसीवर ख़राब हो गया, या हमारा टीवी ख़राब हो गया, या कुछ भी प्रॉब्लम हो गया जो टेक्नीशियन को बुला के ले आके आते हैं। तो इस तरह का प्रॉब्लम होता है तो किसी को बुला के लाएंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट आपका सौ दो सौ रुपये चार्ज करेगा ही करेगा, क्योंकि आपके घर में आएगा और ये आपको ठीक करके जाएगा। तो आपको ठीक करके देगा तो क्या आप नहीं देंगे क्या उसको चार्ज उसका? तो आप हंड्रेड परसेंट चार्ज भी देंगे और इस तरह से आप गवा भी सकते हैं। लेकिन अगर आप हमारा इस वीडियो को अगर पूरा देख लेते हैं तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं अपने घर पे भी। देखिए जो किसी मैकेनिक को बुलाने की ज़रूरत नहीं होगा दोस्तों। तो देखिए मैं इसको क्या करता हूँ, जैसे इसमें इस Remote से मैं करके दिखा देता हूँ कि आपको मैं इसको क्या करना है। देखिए तो सबसे पहले देखिए मैं आपको इस Remote को थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ कि इसमें क्या क्या फंक्शन दिया हुआ है। देख सकते हैं सेम होता है किसी भी तरह का, देखिए Remote होता है फ्री वाला में देख सकते हैं इस तरह का ही होता है, आपको कोई दिक्कत परेशानी वाला बात नहीं होता है जो आपको चलाने के लिए नहीं आता होगा। देखिए इस तरह से, तो देखिए इसमें अप डाउन का देखिए इस तरह से देखिए साइड लेफ्ट राइट एक साइज दिखा है और इसमें ओके का बटन दिया है, देख सकते हैं इस तरह से। तो देख सकते हैं इसमें हमारा मेनू का दिया हुआ है, इसमें signal का दिया हुआ है, इसमें पॉज का दिया हुआ है, व्यूज का दिया हुआ है। इस तरह से देखिए म्यूट देख सकते हैं, ऑडियो को कट करने के लिए देखिए इस तरह से ये पावर बटन दिया हुआ है इस तरह से। तो इसी तरह से आप भी यूज कर सकते हैं बिना बेझिझक। देखिए आप Remote चलाना सीखिए, आपके घर में है कोई दूसरे का चीज़ यूज नहीं कर रहे हैं, अपना खुद का यूज कर रहे हैं तो थोड़ा चलाना भी सीख लीजिएगा, कोई डर नहीं है, कोई बात नहीं इसमें। देखिए इस तरह से तो इसको क्या करना है, सबसे पहले देखिए हमारा signal क्वालिटी देखिए ये आपका ऊपर का जो इंटेंसिटी है ना ये ज़्यादा है, पर देखिए नीचे का हमारा signal क्वालिटी बहुत ही कम है। देखिए तो इसमें क्या प्रॉब्लम होता है कि ये हमारा ये नहीं होता है। तो देखते रहिए आज जो हम टुडे जो लेटेस्ट न्यूज़ देखते हैं इसी तरह से देखिए आज हमारा जो अगर किसी भी तरह का इसमें लेटेस्ट जो अपडेट आया होगा दोस्तों वो आज अपडेट हम करके दिखाएंगे आपको। अगर देखिए अगर अपडेट नहीं करके दिखाए, ये टीवी नहीं चला तो दोस्तों हमारा चैनल को अनसब्सक्राइब करके चले जाना, आप हमारा वीडियो मत देखिएगा कभी भी। देखिए देखिए इस तरह से तो मैं दिखा देता हूँ आपको कि किस तरह से इसको ठीक करना है। तो सबसे पहले क्या करना है, इसको हटाना है। देखिए इस वाला बटन से मैं signal को निकाल रहा हूँ। उसके बाद में देखिए मैं इसको ओके को प्रेस करता हूँ, देख सकते हैं इस तरह से। तो ये देखिए इसमें हमारा क्या चल रहा है, देख सकते हैं ऊपर में टीवी चैनल लिस्ट है। जैसे कि देख सकते हैं मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ, देख सकते हैं तो इसमें किसी भी तरह का देखिए स्टार शो देख सकते हैं इस तरह से देख सकते हैं, देख सकते हैं इसमें किसी में भी चल नहीं रहा है, देख सकते हैं No signal का दिखाई दे रहा है। तो ऐसा क्यों होता है, जब आपका चलते चलते ख़राब हो जाता है या फिर चलने के बाद में कुछ दिन के बाद में क्या हुआ, दो चार दिन बंद कर दिए फिर चलाया तो फिर ऐसा चल नहीं रहा है। तो आप सोच रहे हैं कि हमारा डीडी छतरी ये जो घूम गया या हमारा signal चला गया या हमारा वायर ख़राब हो गया या फिर हमारा एलएनबी ख़राब हुआ या फिर या क्या प्रॉब्लम हुआ, ये आप समझ भी नहीं पाते हैं कि इसको क्या करना है। आप छतरी को घुमा देते हो जिससे कि आपका छतरी का जो signal का जो ये सेटिंग हुआ होता है उसे आप सेटिंग को ख़राब कर देते हैं। आप एक बार गौर नहीं करते हैं कि इसमें आपका प्रॉब्लम फिजिकल जो होता है अंदर से ही होता है या कुछ होता है या फिर कोई सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम हो सकता है या फिर कुछ, इसको आप ध्यान नहीं देते हैं। पहले ख़राब करने में पहले देखिए आपको ये देखिए, तो ऐसा नहीं करना है। पहले आप थोड़ा सा देख लीजिए हमारा वीडियो, उसके बाद जैसा करना चाहते हैं कर सकते हैं आप। देखिए इस तरह से तो मैं आपको क्या दिखाता हूँ, आपको देखिए ये चैनल है, देख सकते हैं ये हमारा टीवी चैनल लिस्ट है। तो चलिए मैं इसको हटा देता हूँ। उसके बाद में देखिए मैं फिर से इसको मेनू पे प्रेस करता हूँ तो देखिए अब हमारा रेडियो चैनल चल रहा है क्या। तो देखिए टीवी चैनल के लिस्ट में नीचे देखिए हमारा रेडियो चैनल आ गया है। तो रेडियो चैनल को देखिए मैं चला के दिखा देता हूँ, क्या ये हमारा चलता है। तो देख सकते हैं मैंने इसको चालू किया हुआ हूँ, लेकिन देखिए इसमें हमारा No signal का इसमें भी एरर दिखा रहा है, देख सकते हैं। देखिए कोई दूसरा लेता हूँ, देख सकते हैं इसमें भी तो देखिए इसमें भी क्या दिखेगा, No signal का एरर दिखा रहा है। देखिए जब हम इसको signal ही नहीं दे रहे हैं तो signal ही हमें नहीं मिल रहा है, तो इस तरह का फॉल्ट जब हो जाता है ना तो क्या होता है, आप रिसीवर के भी ले सकते हैं अपने आप। देखिए जो इलेक्ट्रॉनिक जो मैकेनिक होते हैं उनके पास लेके जाते हैं, हमारा छतरी से में देखिए या कुछ प्रॉब्लम हुआ कि हमें signal नहीं प्राप्त हो रहा है, तो इसको देखिए जो मैकेनिक लेके जाते हैं तो उसको क्या प्रॉब्लम बताता है। अगर जो सही बंदा होता है ना वो ठीक करके दे देता है बिना किसी परेशानी का, अन्यथा ये आपका छोटा मोटा इशू को सॉल्व कर देगा और बोलेगा ये ख़राब था वो ख़राब था बोल के ऐसा बोलेगा, तो ऐसा भी आपको देखिए लुटाना नहीं है। थोड़ा सा नॉलेज आप अपडेट रहना पड़ेगा। देखिए तो देखिए मैं इसको हटा देता हूँ इस तरह से। इस तरह से हटाने के बाद में क्या करता हूँ मैं आपको इसमें मेनू में जाके देखिए इसको टीवी चैनल लिस्ट पे सेटिंग कर देता हूँ। देखिए इस तरह से। तो देखिए इसमें भी किसी का तरह देखिए इसमें भी कोई नहीं है, ये हमारा सभी काम कर रहे हैं, देख सकते हैं ये है। तो देखिए जिस स्थिति में मैं इसको कर रहा हूँ ना, आप भी इस तरह करके देख लीजिएगा पहले कि किस तरह से इसमें देखिए इसमें है क्या कुछ। तो देखिए इसमें भी signal निकाल रहा हूँ तो देखिए signal इसमें नहीं है। देखिए तो इस स्थिति में आपको मैं क्या दिखा रहा हूँ बार बार देख सकते हैं इस तरह का। तो इस तरह दिखाने का रीज़न यही है कि देखिए इसमें क्या होता है, देखिए इस तरह का। तो ऐसे निकालने में क्या होता है कि देखिए आपको जब मालूम पड़ जाएगा ना प्रोग्राम सेटअप में देखिए एल एन बी का देखिए ये जो सेटिंग आपको दिखाई देता है ना, इस सेटिंग को आपको ध्यान में देख लीजिएगा कि आपका ये कहीं नंबर तो चेंज नहीं होगा या फिर कोई गलत तो कोड नहीं हुआ है या किसी भी तरह का इसमें आपका नहीं है। तो देख सकते हैं इस तरह से। तो ऊपर का देख सकते हैं zero five one five zero, देखिए इसका डबल इस साइड में भी होना चाहिए। देखिए देखिए देख सकते हैं, तो देख सकते हैं मैं इसमें आपका स्क्रॉल कर रहा हूँ थोड़ा साइड में। अब देखिए जब मैं इसको नीचे लेके आता हूँ तो ये हमारा राइट देखिए ये जो अंक है ना बढ़ने लग जाता है, देखिए इस तरह से। तो देखिए मैं इसको नीचे लेके आता हूँ। नीचे लाने का देखिए प्रोसेस सेम है। देखिए इस इसमें जो देखिए क्या है, इसमें आपका अप डाउन करने को मिल जाएगा। इसको राइट करते करते इसको आपको नीचे कर लेना है। देखिए इस तरह से जैसे मैं करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए किसमें क्या है, जो नंबर है ना उसको आप नोट कर लीजिए या फिर आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है आपको। उसके बाद में देखिए इस तरह से इसको भी नीचे लेके आते हैं, इस तरह से देखिए नीचे लेके आता हूँ। देखिए इसमें भी कितना है, सिंबल रेट जो है zero nine three three zero, तो सेम है। आपको दिखाने देखिए बताने का ज़रूरत नहीं, आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। जो इसमें है वही चीज़ आप रख लीजिएगा। देखिए इस तरह से, और इसको क्या है ये आपको देखना है कि किस तरह हमारा फॉल्ट तो नहीं हुआ है, देख सकते हैं। देखिए इसी तरह से आपको चेक कर लेना है पहले कि आपका क्या हुआ है। देख सकते हैं इस तरह से, देखिए ये ऑल पे सेट है। देखिए तो यहाँ पे देखिए फ्री वाला भी होता है। देखिए तो फ्री वाला में क्या होता है, आपका पेड चैनल मिल जाएगा क्या? नहीं मिलेगा भाई। देखिए तो इस तरह से आप भी अपना जो DD Free Dish है उसको सेट करके देखिएगा। इस तरह से इसका प्रोग्राम को निकाल के देखिएगा कि किस तरह से आपको ये होता है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि इसी में आपका ही खेल है। देखिए इस Remote से ही आप उंगली में इसको नचा सकते हैं, चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं किसी भी तरह का। देखिए ये उंगली करने के लिए दिया हुआ है दोस्तों, ये कंपनी ने ये बनाया हुआ ही इसीलिए कि इससे आप उंगली कर सको। देखिए तो मैं इसको क्या करता हूँ, इसको बैक करता हूँ। देखिए इस तरह से। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले देखिए मैं कैंसिल करता हूँ। देखिए कैंसिल करके मैं पहले आ जाता हूँ इस टीवी चैनल लिस्ट पे। देखिए तो इसमें जब ऐसे रहेंगे तो सबसे पहले क्या करना है आपको, इस टीवी चैनल लिस्ट को देखिए इस मेनू को प्रेस करके आपको निकाल लेना है इस वाला सेटअप को। इस वाला सेटअप को जब निकाल लेंगे इस तरह से तो क्या करना है आपको, इसको नीचे करके लाना है। तो नीचे करने के लिए देखिए इस वाला बटन को मैं प्रेस कर रहा हूँ, तो देखिए नीचे हमारा आ गया है। देखिए इस तरह से आ गया है। तो देखिए मैं इसको टच करता हूँ। देखिए तो इसमें हमारा क्या दिया है, add new program, edit L N B frequency. देखिए इस तरह से, देखिए देखिए इस तरह से, देखिए पैरामीटर जो सेटअप बोल रहा है, जो ऑटो स्कैन दिखाई दे रहा है, ये कैंसिल दिखाई दे रहा है। तो ऐसे देखिए कैंसिल को मैं कैंसिल करता हूँ, फिर अभी तो अभी नीचे आता हूँ तो देखिए एडिट प्रोग्राम बोल रहा है। तो एडिट प्रोग्राम में क्या होता है, देखिए इस तरह से डिलीट वन प्रोग्राम, यानी कि आप एक चैनल को, सिर्फ एक चैनल को आप डिलीट कर सकते हैं इसकी मदद से। और देखिए जब इसको क्या करना है, delete all program बोल रहा है, तो delete all program पे देखिए आपको इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के लिए देखिए इसको आपको ओके बटन प्रेस करना है। जब ओके बटन प्रेस करोगे तो इसमें दो ऑप्शन आ जाएगा, आप कैंसिल का दिखाई देगा, एक ओके का दिखाई देगा। तो आपको क्या करना है, इस राइट से इसको इस साइड में ले आना है, लेफ्ट में। देखिए इस तरह से लेफ्ट राइट जो इस होता है इसी से आपको इस साइड में ओके में ले आना है। ओके में लाने के बाद में क्या करना है, आपको इसको ओके कर देना है। देखिए नो टीवी प्रोग्राम इस तरह से इसको आपको दिखाएगा जब ये पूरा डिलीट हो जाएगा। तो इसको देखिए आप, आपको कैंसिल में आके ओके कर देना है। जब कैंसिल में आके ओके होने के बाद में क्या करना है, आपको फिर वापस लेके जाना है रेडियो चैनल लिस्ट में। तो रेडियो चैनल लिस्ट में जाने के बाद में क्या करना है, आपको इसको भी एक बार ओके करना है। उसके बाद में इसको भी फिर प्ले करके देखना है। देखिए तो प्ले हो जाएगा, तभी आप देखिए इस मेनू को प्रेस कीजिएगा।
मेन्यू को प्रेस करने के बाद में क्या करना है आपको, इस तरह से उसी एडिट प्रोग्राम में जाना है। उसके बाद में देखिए इस बीच वाला बटन को प्रेस करना है, देखिए इस तरह से। तो इसमें भी क्या करना है आपको, delete all program में सेट कर लेना है। तो इसी को ओके करना है। ओके करने के बाद में सेम प्रोसेस दिखाएगा कैंसिल और ओके का। तो ओके में आपको इसको इस साइड का बटन को प्रेस करके ओके में आपको लेके आना है। उसके बाद में ओके को ओके कर देना है ताकि ये हमारा प्रोग्राम पूरी तरह से डिलीट हो जाए। अब ये हमारा किसी भी तरह का कुछ नहीं है, ब्लैंक दिख रहा है। तो देख सकते हैं हमारा जो ऊपर में देखिए डॉट डॉट थ्री लाइन का दिखाई दे रहा है, बस उसमें कुछ अंक शो नहीं कर रहा है, कुछ शो नहीं कर रहा है, देख सकते हैं। ये जो आपको थोड़ा सा ऊपर देखिए इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं, इस जगह पे, इस जगह पे देख सकते हैं कि ये हमारा जो रिसीवर का है सिर्फ डॉट डॉट दिखाई दे रहा है। इससे का मतलब क्या हुआ कि इसमें अभी कोई प्रोग्राम देखिए टीवी चैनल लिस्ट या कुछ भी ये लोड नहीं है, बस इस तरह से ब्लैंक दिखाई दे रहा है। तो उसके बाद में आना है आपको, इसको देखिए कैंसिल कर देना है। कैंसिल करने के बाद में क्या करना है आपको, दोबारा से प्रोग्राम सेटअप पे जाना है। देखिए देखिए प्रोग्राम सेटअप, देखिए इस वाला पॉइंट पे आपको जाना है, प्रोग्राम सेटअप पे जाना है। उसके बाद में क्या करना है कि इस तरह से आपको ओके करना है। ओके करने के बाद में देखिए आपको क्या करना है, इसको नीचे लेके आना है। नीचे लाने के लिए देखिए इस बटन का प्रेस कीजिएगा, इस तरह से नीचे आ जाएगा। फिर आपको ऑटो स्कैन में आ जाना है। देखिए देखते रहिए ध्यान से, इस ऑटो स्कैन का क्या मतलब होता है, इस तरह से जो इसको कैसे ऑटो स्कैन कर सकते हैं आप अपने घर पे भी। देखिए जो जानते हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है, जो नहीं जानते हैं उनके लिए ये बहुत ही नॉलेजफुल वीडियो हो सकता है, देख सकते हैं। तो ऑटो स्कैन को क्या करना है आपको, इसको ओके करके इसमें अंदर जाना है। अंदर जाने के बाद में देख सकते हैं इसमें क्या दिखा रहा है, L N B frequency scan mode और ट्वेंटी टू के दिखा रहा है और डिश देखिए क्यू सी, इस तरह का, इस तरह का कुछ ना कुछ इसमें जो लिखा होता है उसमें आप देख सकते हैं कि इसमें क्या है। तो यही चीज़ आपको देखना है कि इसमें आपका क्या होता है। तो इसमें जो नंबर दिखाई देता है ना, इस नंबर, इस नंबर में देखिए आपको zero five one five zero, देखिए इस साइड में भी आपको आ जाएगा। तो देखिए, देखिए इस साइड लाने के बाद में क्या होता है, zero five one five zero, देखिए सेम उसी चीज़ को यहीं पे रहना देना है। इसमें आपको नंबर चेंज करना नहीं है। जैसे आपका फ्री सेटअप बॉक्स है, आपको इस नंबर पे भी चला सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, इसी नंबर पे आप चल सकता है। देखिए तो इसको देखिए सेम रहने देना है। अगर ये कहीं आपका ये नंबर अगर चेंज हो गया है, कोई दूसरा नंबर आ गया है, तो इसको आपको चेक कर लेना है। देखिए इस स्क्रीनशॉट इसका भी लेके रख सकते हैं और इसमें सेट कर सकते हैं। जब इसको यहाँ पर रहने देने के लिए बाद में देखिए आप इसको क्या करते हैं, इसको बदलना नहीं है। देखिए इस तरह से, तो इसको क्या करना है और नीचे लेके आना है। तो इसमें फ्री है, तो फ्री में देखिए आपका ऑल भी हो सकता है। तो ऑल में करेंगे तो क्या आपका ऑल टीवी जो पेड चैनल होता है, पेड चैनल इसमें ऐड नहीं होगा, जिससे आपको एरर एरर दिखाएगा, कुछ चलेगा नहीं। देखिए इसलिए आपको ये ज़रूरी है कि इसमें ऑल मोड में ना करें सेट, इसको फ्री में है तो फ्री में ही सेट करके रखें। देखिए इस तरह से फ्री में सेट कर लें। उसके बाद में देखिए नीचे में देखिए इस तरह से नीचे लेके आता हूँ, इस तरह से तो क्या है, इसमें भी आपको बाईस के को ऑफ रहने देना है। देखिए अगर ऑन करते हैं तो कोई दूसरा चैनल आएगा, पर देखिए सबसे पहले देखिए इस तरह का स्कैन करके देखते हैं। उसके बाद स्कैन अगर होते हैं के बाद में अगर कोई टीवी चैनल हमारा नहीं चलता है तो देखिए इसको भी ऑन करके एक बार स्कैन दोबारा करेंगे। देखिए इस तरह से, तो इसको फिर से देखिए इस तरह ऑन करना है और इस तरह ऑफ करना है। तो इससे होता है, इसी से आपका अप डाउन से ऑन ऑफ हो जाएगा। देखिए तो इसको मैं इस तरह के लेके आता हूँ। देखिए इसको भी क्या करना है, ऑन ऑफ करने के लिए देखिए इस तरह का जो बटन होता है तो इसमें ही आपका देखिए L N B one, L N B two, L N B three, देखिए कौन सा एल एन बी में आपका कनेक्शन है, इस तरह से देखिए वो सब आपको कर सकते हैं। पर देखिए मैंने इसको ऑफ कर देता हूँ कि इसमें हमारा डायरेक्ट है, देखिए एक ही कनेक्शन है। तो इसमें देखिए क्या करता हूँ मैं आपको इस वाला को देखिए ओके करना है। देखिए तो देखिए अगर आपको कैंसिल करना है तो आपको देखिए क्या करना है, कैंसिल करने के लिए आपको देखिए एक तरह है आपका मेनू बटन प्रेस कर सकते हैं, जैसे नीचे आपको दिखाया हुआ है टीवी में इस तरह से देखिए इस जगह पे। और जैसे सर्च करना है तो देखिए आपको ओके दबाना पड़ेगा, और सिलेक्ट करना है तो देखिए लेफ्ट राइट का ये देख सकते हैं इस तरह से, और चेंज करना है तो क्या दिखाया है, अप डाउन का ये तीर दिखाया है। तो इसी में आपका ये बटन सेट हुआ है, तो यही बटन उसमें भी आपको दिखाया हुआ है टीवी में। देखिए तो क्या करना है, हमें सर्च करना है। देखिए तो सर्च करने के लिए क्या करना है, हमें ओके प्रेस करना है, जैसे उसमें भी दिखाया हुआ है ओके को। तो देखिए हम इसको ओके कर देते हैं। उसके बाद में देखते हैं इसका प्रोसेसिंग चलेगा, हंड्रेड के परसेंट तक होने का हमें इंतज़ार होगा। देखिए इस तरह से, इसी तरह का जब हम इसको इंतज़ार करेंगे ज़्यादा समय नहीं लगेगा, ये तुरंत ही अपडेट हो जाता है। देखिए देखिए जब आपका छतरी सही होता है, आप जो signal क्वालिटी का देखिए जो आपको छतरी को हिलाए नहीं है तो ये प्रोसेस आपका काम करेगा, अन्यथा ये काम नहीं करेगा। देखिए जब किसी भी तरह का ये अपडेट होता है, जैसे हम कपड़े पहनते हैं तो कपड़े पहनने के बाद में क्या होता है, गंदा हो जाता है, तो गंदा होने के रीजन में देखिए हम साफ़ कर दोबारा यूज करते हैं। तो इसी तरह से देखिए इसमें भी कुछ प्रोग्राम जो सॉफ्टवेयर की जब किसी भी तरह का जो नॉइस होता है या किसी भी तरह का इसमें जो इसमें हो जाता है ना कुछ भी तरह का, तो ये इसको क्या करना है, इसको डिलीट करना है। आपको सारे प्रोग्राम को एक बार डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद में क्या होता है कि इसको एडिट करके देखिए इस तरह के देखेगा, इसका नंबर में कोई चेंज तो बदलाव नहीं हो गया या कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। तो इस तरह देखने के बाद में क्या करना है, आपको सारे को डिलीट करके ऑटो स्कैन पे इसको लगाना चाहिए, तभी ये हमारा ये रिफ्रेश हो जाएगा, अपग्रेड हो जाएगा। तो देखिए इसी तरह से अपग्रेड कर सकते हैं अपने भी किसी भी तरह का। देखिए फ्री सेटअप बॉक्स होता है उसमें आप चालू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। देखिए हम इंतज़ार कर रहे हैं, बहुत ही जल्दी इंतज़ार का घड़ी ख़त्म हो सकता है। देख सकते हैं ये हमारा 83 के समथिंग ये प्रोसेस हो चुका है, देख सकते हैं 85 हो चुका है, कुछ ही टाइम में ये अपडेट हो जाएगा। देखिए तो हमारा देखिए इस साइड में हमारा टीवी चैनल लिस्ट आ रहा है और इस साइड में हमारा देख सकते हैं रेडियो चैनल लिस्ट यहाँ पे आ रहा है। तो इसी तरह से आप भी इसको ध्यान दे सकते हैं। और ये देखिए हमारा बहुत ही जल्दी ये प्रोसेस देखिए,
है, जिसका प्रयोग पाँच वर्ष तक बिना रुके किया जा सकता है।
तो देखिए इसमें हमारा रेडियो चैनल का देखिए ये लिस्ट चल चुका है, देखिए सकते हैं,
और हमने कल जो फ़िल्म दिखाई थी ना, वो इन्हीं खाने की गोलियों के बारे में थी। तो क्या ये गोलियाँ हम भी अपना सकते हैं?
देख सकते हैं
आप तो जानती हैं डॉक्टरनी जी, हमारी शादी को अभी।
ये बहुत ही ज़्यादा ये देखिए जब स्कैन किए तो ये हो गया।
ज़्यादा समय नहीं हुआ है और हम भी अभी पहला बच्चा नहीं चाहते हैं।
तो देखिए हम इसको
तो फिर तुझे तो ये साधन अपना ही लेना चाहिए। अच्छा। देख, अगर गोली ठीक से और नियमित रूप से दी जाए तो ये सौ प्रतिशत प्रभावी है गर्भधारण को रोकने के लिए।
इसको ओके कर, करने के बाद में देखिए इसको क्या करते हैं, इसको कैंसिल कर देते हैं।
अच्छा डॉक्टरनी जी, फ़िल्म में और क्या बताया गया था उन गोलियों के बारे में?
देखिए इस तरह से जब इसको अप करेंगे तो देखिए इसको ओके करेंगे टीवी चैनल लिस्ट पे।
फ़िल्म में बताया गया था कि ये इतना सुनिश्चित साधन है कि आज दुनिया के करीब सात करोड़ और भारत की करीब तेईस लाख महिलाएँ इनका सफलतापूर्वक इस्तेमाल कर रही हैं।
देखिए इस तरह से।
हमारी सरकार।
तो देखिए हमारा टीवी चैनल भी चल चुका है, देख सकते हैं इस तरह से।
उसने अपना गुलाबी होता हुआ चेहरा जैसे झुका।
देखिए तो ये हमारा चल चुका है, टीवी भी चल चुका है, देखिए इस तरह से। देखिए इसी तरह से आप भी कर सकते हैं। और देखिए इसमें हमारा अभी signal कितना मिल रहा है, तो signal देखने के लिए देखिए इसको हटाना पड़ेगा, उसके बाद में signal को प्रेस करना पड़ेगा। तो देखिए अभी signal वही है, वही छतरी है, देखिए वही चीज़ है, बस इसमें क्या करना है, ऑटो स्कैन करना है, जो डिलीट करना है सबसे पहले प्रोग्राम, तभी ये हो जाता है, देख सकते हैं इस तरह से। तो क्या है, हम आपको टीवी में ज़्यादा देर तक चला के दिखा नहीं सकते हैं क्योंकि ये हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। देखिए इस तरह से, देखिए सेम है, कोई दिक्कत नहीं होता है। इसी तरह से आप भी कीजिएगा घर में, देखिए इस तरह का, क्योंकि कॉपीराइट क्लेम आने का ये हो इशू हो जाता है, इसलिए हम ज़्यादा देर तक आपको टीवी चला के नहीं दिखा सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक करना, हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लीजिएगा, ताकि आने वाला इसी तरह किसी तरह का अपडेट भी अगर वीडियो आपको मिलते रहेगा दोस्तों तो आप कुछ ना कुछ सीखते रहेंगे, इसलिए आपको ऑल नोटिफिकेशन पे सेट करना जरूरी हो जाएगा दोस्तों। तो इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारा वीडियो पूरा देखने के लिए। तो जय हिंद, जय भारत।